हेलो दोस्तों, मैं हूं जय और स्वागत करता हूं आपका Story Of SuperHeroes में। आज लोकी का 5th episode release हो गया है और ये एपिसोड एपिसोड 4 की तरह ही धमाकेदार था। इस एपिसोड में हमें ये तो पता नहीं चला कि टीवीए के पीछे का मास्टरमाइंड कौन है, पर इस एपिसोड में हमें एक म्योलनिर, एक थॉर और बहुत ढेर सारे लोकी देखने को मिले। ये एपिसोड में ही हमें ये भी हिंट मिला कि एवेंजर इन्फिनिटी वॉर में थेनोस के हाथों मरने वाला लोकी नहीं बल्कि उसका प्रोजेक्शन था। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को एक बार फिर से याद दिला दूं कि अगर अभी तक आपने एपिसोड नहीं देखा है तो पहले जाके देख लें, क्योंकि इस वीडियो में एपिसोड से रिलेटेड स्पॉइलर हो सकते हैं। और अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। तो दोस्तों, लोकी का एपिसोड 5 स्टार्ट होता है the void में लोकी के जागने से, जहां बैकग्राउंड में हमें एक तूफान दिखाई देता है जिसका नाम है लॉयत। फिर लोकी के वेरिएंट्स उसे अपने साथ लेके चले जाते हैं। दूसरी तरफ टीवीए में सिल्वी को रवोना से पता चलता है कि लोकी अभी जिंदा है और the void में है, जहां पे हर वो शख्स पहुंच जाता है जिसे प्रून किया जाता है। फिर रवोना सिल्वी को अपनी बातों के जाल में फंसा लेती है और उसका पता चलते ही सिल्वी रवोना का टेम्पैड लेकर के अपने आप को प्रून कर लेती है। और the void में लोकी को बाकी वेरिएंट से पता चलता है वॉइड और एलॉयत के बारे में, जिसके लिए लोकी वेरिएंट्स का कहना है कि एलॉयत को हराया नहीं जा सकता और वो किसी को वापस भी जाने नहीं देता। बूस्टफुल लोकी कहता है कि टेम्पैड से वहाँ से निकला तो जा सकता है पर वहाँ पर कोई भी टेम्पैड नहीं है। और इस कन्वर्सेशन के बाद वहाँ हमें एक म्योलनिर देखने को मिलता है और उसी के साथ एक जार में बंद तड़पता हुआ थ्रॉग। अब थ्रॉग का एक जार में बंद होना शायद इस तरफ इशारा करता है कि टीवीए में भी थॉर अपनी पावर्स यूज़ कर सकता हो और इसीलिए उस टीवीए को उसको पकड़ने के लिए मिस्टिकल जार में कैद करना पड़ता हो ताकि वो अपनी पावर से टीवीए को कोई नुकसान ना पहुंचा सके। और शायद इसलिए वाइट में पहुंचने के बाद भी थ्रॉग अभी भी जार में ही फंसा हुआ है। फिर लोकी उनसे उनके नेक्सस इवेंट के बारे में पूछता है तो किड लोकी बताता है कि उसने थॉर को मार दिया था। बूस्टफुल लोकी बताता है कि कैप्टन अमेरिका और आयरन मैन को हराने के बाद उसे इन्फिनिटी स्टोन मिले, जो कि एलिगेटर लोकी के भड़कने से पता चलता है कि झूठ है। और फिर लोकी के पूछने पे क्लासिकल लोकी बताता है कि रैग्नारॉक के बाद थेनोस ने एस्गार्डियन शिप पे जब अटैक किया था तब लोकी ने खुद थेनोस पे अटैक नहीं किया, बल्कि उसने थेनोस के सामने एक ऐसा प्रोजेक्शन क्रिएट किया जिससे थेनोस भी चकमा खा गया और लोकी मलबे के नीचे मरे होने का नाटक करता रहा। फिर वो कई सालों तक थॉर और बाकी लोगों से दूर रहा, पर एक दिन जब उसने थॉर से मिलने का सोचा तब वहाँ पे क्रिएट हुआ उसका नेक्सस इवेंट। फिर लोकी जब वहाँ से बाहर जाने लगता है तब उसे मिलता है प्रेसिडेंट लोकी पूरी आर्मी के साथ, और उसकी आर्मी में होते हैं लोकी, लोकी और सिर्फ लोकी। फिर हमें सिल्वी वॉइड में दिखाई देती है जिस पर एलॉयत अटैक कर देता है और फिर एक कार में बैठा आदमी उसे लेकर भाग जाता है। फिर हमें पता चलता है कि वो आदमी कोई और नहीं बल्कि मोबियस है। दूसरी तरफ प्रेसिडेंट लोकी और बाकी के लोकी को अंदर आने का रास्ता बूस्टफुल लोकी ने बताया ताकि वो किड लोकी का तख्ता पलट करके खुद राजा बन सके। लेकिन कमाल की बात यह है कि प्रेसिडेंट लोकी खुद राजा बनना चाहता है, लेकिन उसके साथ ही लोकियों को भी राजा बनना रहता है, क्योंकि आखिर वो सब लोकी ही हैं जो राजा बनने के लिए किसी को भी धोखा दे सकते हैं।
फिर क्लासिक लोकी लोकी, किड लोकी और एलिगेटर लोकी का प्रोजेक्शन बना करके सबको वहाँ से बाहर निकाल देता है। क्लासिक लोकी लोकी को एलायत के पास लेके जाता है और मॉबियस और सिल्वी भी एलायत के पास जाते हैं वहाँ से बाहर निकलने का रास्ता खोजने के लिए। और फिर सिल्वी और मॉबियस की लोकी से वहीं मुलाकात होती है। फिर टीवीए में रवोना हंटर B-15 जिसे उसने कैद करके रखा था उससे पूछती है कि सिल्वी क्या चाहती है। तब हंटर B-15 उसे बताती है कि वो उसे मारना चाहती है जिसने टीवीए बनाया और उसे चला रहा है। उसके बाद मोबियस सिल्वी से टेम्पेट लेकर के टीवीए चला जाता है और लोकी और सिल्वी एलॉयत का सामना करते हैं। अब आते हैं यहाँ कुछ सवाल। पहला, थ्रॉग वॉइड में कैसे पहुंचा? तो शायद उसने अपने लिए कोई नेक्सस इवेंट क्रिएट किया होगा जिससे टीवीए ने उसे पकड़ के प्रून कर दिया। दूसरा, थ्रॉग के पास पड़ा हुआ म्योलनिर बड़ा था तो वो किसका था और यहाँ तक कैसे आया? और तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट ये कि टेम्पेट से सभी लोग मोबियस के साथ टीवीए जा सकते थे तो क्यों नहीं गए, एलॉयत का सामना करने क्यों गए? तो इसका जवाब ये हो सकता है कि जब एलॉयत ने सिल्वी पर पहली बार अटैक किया था तब सिल्वी ने एलॉयत के मेमोरी में एक जगह देखी थी। तो सिल्वी को लगता है कि एलॉयत the void में किसी जगह को प्रोटेक्ट कर रहा है और शायद वहीं टीवीए को चलाने वाले रहते हैं। और लास्ट में जब लोकी की हेल्प से सिल्वी एलॉयत को कंट्रोल कर लेती है तब हमें वहाँ पे एक जगह देखने को भी मिलती है। तो दोस्तों ये था लोकी के एपिसोड 5 का एक्सप्लेनेशन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें। अगर आपको कोई और डिटेल पता चलती है इस एपिसोड से रिलेटेड तो उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और इस तरह के कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.